Hello everyone, this is Shikha Srivastok from Mathematics Farm. आज हम लोग क्या करेंगे? आज हम लोग क्लास 7 चैप्टर 2 that is Fraction and Decimals में Exercise 2.1 का Question No. 8 solve परेंगे. क्या है Question No. 1? Manoj finished coloring a picture in 7 by 12 hour. Manoj किसी picture को color कर रहा है, तो उसको कितना time लग रहा है? 7 by 12 hour लग रहा है. Vajbo finished coloring the same picture in 3 by 4 hour. और जब Vajbo is the same picture को color कर रहा है, तो उसको कितना time लग रहा है? उसको 3 by 4 hour लग रहा है. Who worked longer? आपको बताना है कि किसने ज़्यादा देर तक काम किया है? किसने ज़्यादा time तक काम किया है? By what fraction was it longer? और कितने fraction से ज़्यादा काम किया है? मतलब आपको difference भी find out करना है कि कितने से ज़्यादा काम किसने किया है? तो चलिए सबसे पहले लिखते हैं. Manoj. Manoj को कितना time लगता है? 7 by 12 hours लगते हैं. उसके बाद गैदो. गैदो को उसी picture को color करने में 3 by 4 hours लगते हैं. कितने लगते हैं? 3 by 4 hours. अब पूछ है who worked longer? किसने ज़्यादा देर तक काम किया है? तो इसका मतलब इन दोनों में comparison करना है, compare करना है. क्या आप अभी इन दोनों में compare कर सकते हैं? यहाँ पे 12 है, यहाँ पे 4 है. ऐसे देखके आप नहीं बता सकते कि कौन, किसने ज़्यादा देर तक काम किया है. तो सबसे पहले आप इसके denominator को same बनाईए, तब जाके आप compare आसानी से कर पाएंगे. तो इसका denominator 12 है, इसका denominator 4 है, तो 4 और 12 का LCM ले लिजिए, 4 और 12 का LCM ले ले लेते हैं, 2 से काटिये, 2 2 जा 4, 2 6 जा 12, फिर 2 से 2 अंजा 2, 2 3 जा 6, अप्र 3 से 3 बन जा 3, LCM क्या आजाएगा, 2 इंटू 2 इंटू 3, 2 2 जा 4, 4 3 जा 12, इसका LCM आगे 12, इसका मतलब इन दोनों का denominator 12 बनाना है, क्या बनाना है 12, पहले वाले का 12 भाई है, उसमें कोई changing मही करनी है, बट जो दूसरा वाला है, इसमें denominator 4 है, 4 को अगर हम 12 बना लेंगे, तो दोनों का denominator सेम हो जाएगा, इसमें मैं कौनसे number से हैसे multiply करूँ, कि इसका denominator 12 बन जा है, 4 को किस से multiply करें, 3 से, तो नीचे multiply गिया है, तो उपर भी 3 से multiply होगा, 3 3 जा 9, 4 3 जा 12, इत्यास, तो 3 बाई 4 का ये equivalent fraction ही है, 9 बाई 12, दोनों की value equal है, इसका मतलब 3 बाई 4 ही है, इसको simplify करेंगे, तो 3 3 जा 9, 3 4 जा आसानी से compare करने के लिए, ऐसा हम लोग किये है, इसका denominator हम लोग 12 बनाए है, अब आप compare आसानी से कर सकते हैं, कि 7 by 12 बढ़ा है, या 9 by 12 बढ़ा है, बताए कौन से बढ़ा है, 9 by 12 बढ़ा है, है ना, इसका मतलब वैगों को जादा time लगा, मनोज को 7 by 12 लग रहे है, और किया है, वैबो ने, यहां पूछ रहे हैं, वो वर्ट लॉंगर, तो आप क्या answer देंगे, वैबो वर्ट लॉंगर, वैबो ने जादा देर तक काम किया है, अब वैबो ने कितने time ज्यादा काम किया है, मतलब कितना time उसको ज्यादा लगा है, मनोज से ये निकालना है, तो दोनों का difference find out कर दीजे, क्या find out करिए, difference, मनोज ने जितना time लगाया, सौरी, बैबो ने जितना time लगाया, और मनोज ने जितना time लगाया, इन दोनों को minus करिए, जो value आएगी, उतना उसने ज्यादा काम किया, तो चलिए, 9 by 12 hours, minus 7 by 12 hours, दोनों में 12 है, 12 हो जाएगा, ऊपर 9 by 7 होगा, hours, इसको calculate करिए, 9 में से 7 गया, 2 by 12 hours आएगे, इसको simplify कर लिजे, 2 अंजा 2, 2 6 जा 12, इसका मतलब आया है, 1 by 6 hours, यह proper fraction में आया है, ऐसे ही आपको लिखना है, proper fraction में, तो आप क्या लिखेंगे, by what fraction was it longer, बैगो ने कितना ज़्यादा देर तक काम किया है, 1 by 6 hours उसने ज़्यादा काम किया है मनोज से, तो लिखिए, बैगो वर्ड लॉंगर दैन मनोज बाई, कितने hours, 1 by 6 hours, इसका मतलब है, बैगो ने मनोज से, 1 by 6 hours ज़्यादा काम किया है, समझ में आया, बहुत simple सा question था, इसमें मनोज का time पता था, बैगो का time पता था, हमने दोनों का denominator सेम बनाया, तो इससे हम आसाने से compare कर पाए, कि किसने ज़्यादा देर तक काम किया है, तो यहाँ से पता चला कि बैगो ने ज़्यादा देर तक काम किया है, तो बैगो वर लॉंगर, अब कितने से ज़्यादा किया है, मतलब कितनी देर, उसमें और ज़्यादा काम किया है, मनोज से, तो आप क्या लिखेंगे स्टेट्मेंट, बैगो वर्ग लॉंगर देर, मनोज बाई, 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 सिक्स आर्स, होप स्ट्रेंट्स, आपको यह क्लास अच्छी लगी होगी, यह क्वेशन अच्छे से समझाया होगा, सो मिलती हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार,